गुड मॉर्निंग बच्चों। क्वेश्चन नंबर चार, एक्सरसाइज 4.3, दो चर वाले रैखिक समीकरण। तो इसमें है, एक नगर में टैक्सी का किराया निम्नलिखित है। पहले किलोमीटर का किराया आठ रुपये है और उसके बाद की दूरी के लिए प्रति किलोमीटर किराया पाँच रुपये है। यदि तय की गई दूरी x kilometre हो और कुल किराया y रुपये हो तो इसका एक रैखिक समीकरण लिखिए और इसका आलेख खींचिए। तो हल में हम क्या करेंगे कि पहले किलोमीटर के लिए टैक्सी का किराया हमने आठ रुपये मान लिया, तो अगले प्रति किलोमीटर के लिए टैक्सी का किराया क्या है, पाँच रुपये है। तो कुल किराया अगर दिया है प्रश्न में वाई रुपये, तो हमने कुल किराया बराबर पाँच रुपये लिख दिया है। इसके बाद जो है कुल दूरी, कुल दूरी देखिए क्या है, एक्स एक्स किलोमीटर। तो दो चरों में हमें रैखिक समीकरण बनाना है। तो दो चरों में जब रैखिक समीकरण बनाएंगे तो y बराबर क्या आ गया, एट गुणे वन, यानी एक किलोमीटर तक के किराया आठ रुपये था और दूरी हमने x मानी थी, तो कितनी दूरी और बची, x minus one बची। तो एक किलोमीटर तक आठ रुपये किराया था, तो अगली x minus one kilometre में पाँच रुपये किराया था, तो कुल किराया कितना हो गया, y कुल किराया है, तो y बराबर eight into one plus five times x minus one. अब हम इस ब्रैकेट को खोलेंगे तो y बराबर आ जाएगा eight plus five x minus five. तो एट में से फाइव घटाया तो क्या आया, थ्री आया, और उसके बाद प्लस फाइव एक्स, तो y बराबर थ्री प्लस फाइव एक्स एक इक्वेशन वन आपकी बन गई। और इसको अगर हम एक साइड में सारा लिख लें तो y को हम इस साइड ले आएंगे तो माइनस हो जाएगा, तो five x minus y plus तीन बराबर ज़ीरो। अब जैसे पिछले अभ्यास में आपने x के कई मान रख के y के मान प्राप्त किए थे, तो ऐसे ही इसमें भी हम कर रहे हैं। जब x बराबर ज़ीरो तब y बराबर थ्री प्लस फाइव गुणा जीरो बराबर थ्री प्लस जीरो बराबर तीन, तो आपको एक सेट बिंदु का मिल गया ज़ीरो तीन, जिसको हम a से लिखेंगे। इसके बाद जो दूसरा है x बराबर माइनस वन हमने रखा, तब y बराबर तीन प्लस पाँच गुणे माइनस वन, तो माइनस वन से पाँच को गुणा करेंगे तो माइनस पाँच आएगा और तीन छोटा है तो चिन्ह माइनस का लगेगा, पाँच में से तीन गया दो। तो दूसरा सेट बिंदु का क्या मिला, x का मान माइनस वन और y का मान माइनस टू, तो इसको हम b से लिखेंगे। फिर x बराबर माइनस टू रखा तो y बराबर three plus five into minus two, तो ये हो जाएगा थ्री माइनस टेन बराबर माइनस सेवन। तो तीसरा सेट मिल गया minus two comma minus seven, x का मान और y का मान ये c बिंदु है। तो इस तरह ये तीन बिंदु हमें मिल गए, a zero तीन, b minus one minus two और c minus two minus seven. तो अब हम इसको जो है ग्राफ पे प्लॉट।
तो ग्राफ पे प्लॉट करेंगे अब इसको, जो बिंदु हमें मिले थे तो x के मान जो थे उसको अलग लिख लिया, zero minus one minus two, इससे y का जो मान प्राप्त हुआ माइनस थ्री माइनस टू और माइनस सेवन। तो अब हम जो है x और y axis खींच लेंगे। तो आपको इसमें चित्र में दिख रहा होगा कि x और y axis खींचा है, तो नीचे की तरफ y का मान माइनस सेवन लिखा है, क्योंकि इस चार्ट में आपको देखिए कि माइनस सेवन दिख रहा है सबसे ज़्यादा, और x में माइनस टू है तो x में माइनस टू तक ले जाएंगे। उसके बाद आप देखिए कि इसमें जो है पॉजिटिव x के डायरेक्शन पॉजिटिव एक्स के डायरेक्शन में इस चार्ट में सिर्फ ज़ीरो के अलावा कुछ नंबर नहीं है, तो यहाँ पे हमने नंबर नहीं डाला, लेकिन आप चाहें तो डाल सकती हैं। ये एक्स एक्सिस है और ये एक्स डैश एक्सिस है। तो बच्चों ये समझ में आया आपको? अब हम आते हैं बिंदु पे। तो पहला सेट हमें क्या मिला था? ज़ीरो और तीन का। तो हमने ज़ीरो और तीन प्लॉट किया यहाँ पे। ज़ीरो तो एक्स का मान है और तीन वाई का मान है, तो यहाँ पे ए बिंदु मिल गया, तो यहाँ हमने डॉट बना दिया। उसके बाद दूसरा बिंदु क्या है हमारे पास? माइनस एक और माइनस दो। अब माइनस एक और माइनस दो पे आइए, माइनस एक ये है और माइनस दो नीचे है, तो माइनस एक से नीचे चलेंगे और माइनस दो से इसको जोड़ेंगे तो बी बिंदु मिल गया। यहाँ पे क्रॉस कर देंगे और लिख देंगे माइनस एक माइनस दो है। इसके बाद तीसरा बिंदु क्या है आपके पास? माइनस टू माइनस सेवन। तो माइनस टू और माइनस सेवन जो है, माइनस टू से आप नीचे चलेंगी और माइनस सेवन से जोड़ेंगी तो आपको सी बिंदु मिला। तो इस तरह माइनस टू और माइनस सेवन हमें एक पॉइंट मिल गया। तो इस तरह से आप देख रही हैं कि हमें ये ग्राफ प्राप्त हो गया। ये तीनों बिंदु को हम स्केल रख के तीनों बिंदु से गुजरने वाली एक स्ट्रेट रेखा खींचते हैं तो हमें ये एक सरल रेखा प्राप्त हो रही है। उस रेखा पे तीन बिंदु ए बी सी स्थित हैं। तो बच्चों इसी तरह से आपका पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नवां क्वेश्चन है, आप उसको हल करिएगा। उसके बाद ग्राफ पेपर पे बना के अपनी Maths की कॉपी में इसको लिखिएगा।